हेलो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में आपको सिखाने वाले हैं Power BI, वो भी बिल्कुल शुरुआत से। मेरे पास आपकी बहुत सारे रिक्वेस्ट आई है कि सर Power BI का tutorial लाओ, कोई प्रोजेक्ट लेकर आओ, तो ये देखिए हम आ गए। और thank you, आपने सीक्वल के वीडियो को बहुत ज़्यादा प्यार दिया। तो हम नेटफ्लिक्स का Dashboard बनाएंगे इसमें, ठीक है, बिल्कुल स्क्रैच से स्टार्ट करेंगे, जिससे प्रोजेक्ट बेस्ड लर्निंग थोड़ा इजी रहता है, थोड़ा ज़्यादा समझ में आता है। इसलिए हम यहाँ पे एक प्रोजेक्ट भी बनाने वाले हैं, Dashboard जो आप देख रहे हो ये बनाने वाले हैं, ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल शुरुआत से। तो सबसे पहले Power BI होता क्या है? Power BI एक विजुअलाइजेशन टूल है जिसे माइक्रोसॉफ्ट ने बनाया था। अब ये करता क्या है? It helps visualize data, share insights and make data driven decisions. ये थोड़ी इंग्लिश ज्यादा हो गई, इसको समझते हैं। तो अब होता क्या है यार, हमारे पास डेटा आ रहा है डिफरेंट डेटा सोर्सेज से, ठीक है। अब मान लो ये हमारा सेल्स का डेटा है जो आपको कोई प्रोवाइडर दे रहा है। इसी तरह से ये आपका कुछ एम्प्लॉय का डेटा है, ये आपका कुछ भी और वेबसाइट का डेटा है, एक बार को मान लेते हैं। अब ये हमारे पास डिफरेंट डेटा सोर्सेज से डेटा आ रहा है डेटा वेयरहाउस में। नॉर्मली मैं आपको एक जनरल और बहुत प्रैक्टिकल बता रहा हूँ, ठीक है, जो नॉर्मली आप प्रोजेक्ट्स में काम में लोगे तो आपका डेटा जो होता है वो डिफरेंट डेटा सोर्सेज से आ रहा है और डेटा वेयरहाउस में आ रहा है। अब यहाँ पे कोई भी डेटाबेस हो सकता है, ये मान लो ये स्नोफ्लेक है, ये ओरेकल है, सीक्वल सर्वर है, कोई भी है, ठीक है, ऑन प्रेमाइसिस है। ऑन प्रेमाइसिस मतलब आपके कंपनी के अंदर ही है, ठीक है, कि आप उसको फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर आप मैनेज कर रहे हो या क्लाउड पे है कि क्लाउड प्रोवाइडर मैनेज कर रहे हैं। अब ये जो डेटा वेयर हाउस है इसमें आपने मैनिपुलेशंस वगैरह थोड़े बहुत कर लिए, उसके बाद ये आपका डेटा जा रहा है डेटा विजुअलाइजेशन टूल में, जो Power BI है। Power BI is a business analytics tool, यानी डेटा विजुअलाइजेशन टूल। अब ये क्या कर रहा है, उस डेटा को पढ़ रहा है, कुछ अपने इंसाइट्स जनरेट कर रहा है, ग्राफ्स वगैरह बना रहा है और यूजर्स को प्रेजेंट कर रहा है। तो ये मतलब हुआ it helps to visualize data, जो भी आपका डेटा उसको विजुअल फॉर्म में, विजुअल फॉर्म में दिखा रहा है, right. And then share insights मतलब यूजर्स के साथ इसको शेयर कर रहा है। ये जो reports बना रहे हो आप, ये यूजर्स क्या शेयर कर रहा है, because reports का कोई सेंस नहीं हुआ ना अगर आप इसको शेयर ही नहीं कर रहे। एंड यूजर्स जो है डेटा ड्रिवन ड्रिवन डिसीजंस ले रहे हैं। अब मान लो आपकी सेल्स किसी कंट्री कम है तो उसमें हमको क्या करना पड़े कि सेल्स बढ़ जाए। So Power BI offers interactive dashboards and reports. इसका मतलब हुआ आपने रिपोर्ट पे कुछ भी क्लिक करा तो आपके जितने और व्यू हैं वो चेंज हो जाए, मतलब interactive dashboards हैं आपके। एक्सेसिबल और मल्टीपल डिवाइसेस, मतलब आपकी रिपोर्ट एक्सेस हो रही है मोबाइल से, लैपटॉप से, आईपैड से, तो it is accessible from multiple devices. अब की कंपोनेंट्स कौन से होते हैं Power BI में? Power BI desktop most of the time आप इसमें ही काम कर रहे होते हो, यहाँ पे आप reports बनाते हो। Power BI service collaboration purpose के लिए, मतलब आपने इसको डिप्लॉय करा reports को, ठीक है, आपने पब्लिश करा Power BI सर्विस पे, क्लाउड बेस्ड सर्विस है ये। Power BI मोबाइल, अगर आपको reports को देखना है मोबाइल डिवाइसेस पे तो आप Power BI मोबाइल यूज में लेते हो। Power BI गेटवे, अगर आपका डेटा ऑन प्रीमाइसेस है उसको आपको रिफ्रेश करना है, ठीक है, क्लाउड सर्विस पे, तो इसके लिए आप Power BI गेटवे यूज में लेते हो। तो हम इस tutorial में हम देखने वाले हैं Power BI डेस्कटॉप को, बिकॉज 90% आप इस पे काम कर रहे होंगे।
Features of Power BI, data connectivity, it connects to a wide range of data sources, जैसे आपका डेटाबेसेस है, एपीआई है, एक्सेल है, स्नोफ्लेक है, डेटाबेस, ठीक है, और भी बहुत सारे relational databases, non relational databases, सब आप, सब आपका इस पॉइंट में कवर हो जाए। डेटा कनेक्टिविटी, data transformation, क्योंकि आपका डेटा क्लीन क्लीन नहीं होता, no data is clean data, तो आप इसको you have the power query editor जो आपका Power BI डेस्कटॉप के साथ ही होता है, उसमें आप क्लीन कर सकते हो। ये हम देखने वाले हैं। Interactive visualization, you can have the charts, graphs, map, जो भी आपके charts बनेंगे। Now there is something called as DAX, ठीक है, बहुत सुना होगा आपने डेक्स के बारे में। It is a data analysis expression. अब ये क्या करता है, it is a formula based language for advanced calculation. Collaboration, you finally share the reports and dashboard on the Power BI service, ठीक है। अब सबसे पहले करते हैं इंस्टॉलेशन। आपको इंस्टॉलेशन कहाँ से करना है, तो यहाँ पे आपको इस लिंक पे जाना है, ठीक है। यहाँ पे आपको डाउनलोड के लिए पैकेज मिल जाएगा, डाउनलोड करिए, उसको इंस्टॉल कर लीजिए। ये लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया, या फिर आप बेटर माइक्रोसॉफ्ट स्टोर पे चल जाओ और यहाँ पे आप सर्च करो Power BI. Power BI search करोगे आप तो आपको ये ऐप मिल जाएगी, इसको इंस्टॉल कर लेना। ये बेटर रहेगा बिकॉज अब क्या होगा, कोई भी अपडेट्स अगर आते हैं तो इसमें ऑटो इंस्टॉल हो जाएंगे, आपको खुद से इंस्टॉल करने की जरूरत नहीं है, राइट। तो एक बार आपने इंस्टॉल कर लिया, देन आपको पहला स्क्रीन जो दिखेगा इसमें, तो ये आपका वेरी इनिशियल स्क्रीन होगा। यहाँ पे आप ब्लैंक रिपोर्ट पे क्लिक, क्लिक करो। अब ये रिपोर्ट जो है बिल्कुल ब्लैंक है, अभी अभी हमने कोई डेटा इंपोर्ट नहीं करा है। तो सबसे पहले अपन डेटा सेट देख लेते हैं कौन से पे हम काम करने वाले हैं। तो हमारे पास दो सीएसवी फाइल है, टाइटल्स और क्रेडिट्स। टाइटल्स में देखते हैं पहले कौन से कॉलम्स हैं। ओके, तो यहाँ पे हमारा है आईडी जो यूनिक आइडेंटिफायर है, टाइप और टाइटल, जैसे शो है, मूवी है, उसके टाइटल मतलब क्या, आ, कौन सा मूवी है, शो का नाम है, description, so more details about that movie या शो, कौन से साल में वो शो या मूवी रिलीज हुई थी, रन टाइम क्या है, ये मिनट्स में है, जॉनर क्या है इसका, कहाँ पे रिलीज हुई थी, IMDb ID, score, then you have the IMDb votes, TMDb popularity जो आपका द मूवी डेटाबेस है, और टीएमडीबी स्कोर। इसके अलावा जो हमारी दूसरी शीट है उसमें हमारा है आईडी, ये आईडी वही है जो हमारा पहली टाइटल शीट में था, ठीक है। तभी आप देखो ये रिपीट हो रहा है यहाँ पे, वहां पे यूनिक था, यहाँ पे रिपीट हो रहा है, मतलब ये इस इस आईडी के अगेंस्ट जो भी शो था या मूवी थी उसमें कौन कौन से एक्टर थे, कौन डायरेक्टर था, ठीक है। ये सारी इंफॉर्मेशन आपको इस वाली शीट से मिल जाएगी। तो अब हम इसको इंपोर्ट करते हैं पहले Power BI में। तो इसके लिए आपको रिबन पे आना है, गेट डेटा का ऑप्शन दिख रहा है आपको, इस पर क्लिक करो। यहाँ पे सारे कनेक्टर्स हैं, जिस टाइप का आपका डेटा है, मान लो आपका सीक्वल सर्वर में डेटा है तो आप इसको चूज करेंगे, और भी यहाँ पे मोर करेंगे तो बहुत सारे आ जाएंगे जिस भी टाइप के अगर डेटाबेस है तो यहाँ पे आपकी सारी डिटेल्स है। एश्योर के कनेक्टर्स हैं, एश्योर में डेटा है आपका, तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है, पावर प्लेटफॉर्म फाइल, तो हमारा है फाइल में जो हमारा सीएसवी है, तो इसको कनेक्ट करा।
ओपन करी फाइल टाइटल, एंड इसी तरह हम क्रेडिट्स को भी ओपन करेंगे। यहाँ पे लोड कर देते हैं। ट्रांसफॉर्म डेटा में क्या होता है, ये पावर क्वेरी एडिटर में ओपन हो जाता है, वो हम देखेंगे थोड़ी देर में। तो हमने यहाँ पे लोड करा। इसी तरह अब हम करेंगे फॉर अदर टेबल। जैसे डेटा लोड हो जाएगा आपको राइट हैंड साइड में यहाँ पे एक और टेबल विजिबल हो जाएगी। लोड करा, अभी जैसे यहाँ पे टाइटल है, अब आप देखना यहाँ पे क्रेडिट्स भी आ जाएगा। ठीक है, तो अब हम समझते हैं थोड़े बहुत जनरल। यहाँ पे आप देखो ये हमारा रिपोर्ट व्यू है, तो जितने भी हम व्यूज बनाते हैं वो यहाँ पे बनाते हैं। ये आपका टेबल व्यू है, तो जो भी डेटा आपको वो यहाँ पे आपको शो होता है टेबुलर फॉर्मेट में। यहाँ पे मॉडल व्यू में रिलेशनशिप बनाते हैं दोनों टेबल के बीच में, वन टू वन है, वन टू मैनी है, व्हाटएवर। ठीक है, ये डेक्स क्वेरी व्यू है, इसको भी डिस्कस नहीं करते। तो पहले हम आते हैं रिपोर्ट व्यू में। अब यहाँ पे जब हमको ट्रांसफॉर्म करना है डेटा, बिकॉज क्या होता है यार, डेटा साफ सुथरा नहीं होता है यार, बहुत बार हमको कुछ करना होता है, तो उसके लिए आप ट्रांसफॉर्म डेटा पे आइए, इसको क्लिक करिए ट्रांसफॉर्म डेटा, तो ये क्या होगा, पावर क्वेरी एडिटर ओपन हो जाएगा। अगर आप देखो न्यू इंटरफेस ओपन हुआ है, तो अब ये मेरा एक इंटरफेस यहाँ पे और एक मेरा Power BI डेस्कटॉप है। ठीक है, तो एक और पैरेलल मेरा स्क्रीन ओपन हुआ है। देखो यहाँ पे ऊपर वाला मेरा ये है Power BI डेस्कटॉप है, ये मेरा पावर क्वेरी एडिटर है। ठीक है, तो पावर क्वेरी एडिटर हम यूज में लेते हैं to clean the data, right. अब देखो आप यहाँ पे, यहाँ पे थोड़ी बहुत चीजें अगर आप समझो तो यहाँ पे देखो ये 70993 ये डुप्लीकेट है, ये रो आपकी कंप्लीटली डुप्लीकेट है। तो अब हमको इसको रिमूव करना है। अब आप जैसे रिमूव करोगे यहाँ पे एक अप्लाइड स्टेप में ऐड हो जाएगा, अप्लाइड स्टेप में एक ऐड हो जाएगा। देखो यहाँ पे क्या हुआ था यार, ये इन्होंने Power BI ने थोड़ा अपने आप कर दिया। जैसे यहाँ पे हेडर आपका देखो हेडर नहीं है, कॉलम वन कॉलम टू, तो what we will do, we will say use first row as header. ये देखो प्रमोटेड हेडर हुआ चेंज टाइप, तो इसने डेटा टाइप असाइन कर दिए, depends on your values here, जैसी भी आपकी वैल्यूज थी उसके हिसाब से डेटा टाइप असाइन कर दिए। तो जो जो आप करते रहोगे वो यहाँ पे अप्लाइड स्टेप में आता रहेगा। अब मान लो आपको डुप्लीकेट रिमूव करना है, इसमें से रिमूव रोज में आए और यहाँ पे आपका ऑप्शन है रिमूव डुप्लीकेट्स, तो इसको आपने क्लिक करा, यहाँ से जो डुप्लीकेट रो थी वो हट गई और यहाँ पे एक स्टेप ऐड हो गया। इसी तरह यहाँ पे आपका शो एंड मूवी है, राइट, शो एंड मूवी मेरे को चाहिए सेपरेट कॉलम में, तो व्हाट आई डू, इस पे राइट क्लिक कर दो आप, फिर आपका यहाँ पे है स्प्लिट कॉलम, ठीक है, split column by delimiter. Delimiter क्या है आपका, ये जो पाइप सिंबल है ये मेरा डिलिमीटर है, तो स्प्लिट कॉलम पे आए आप, बाय डिलिमीटर करा आपने। अब यहाँ पे आपके पास ऑप्शन है, या तो आप कस्टम सेलेक्ट करो या यहाँ पे जो भी आपके इनबिल्ट है उसमें, बट हमारा यहाँ पे पाइप सिंबल है तो we have to select the custom here. ठीक है, अब मैं यहाँ पे दूंगा स्पेस पाइप स्पेस, ठीक है, और मेरे को चाहिए each occurrence of the delimiter, मतलब मेरे को दोनों ही वैल्यू चाहिए, जो पहले डिलिमीटर से और जो बाद में। इसको ओके करा। अब देखो हमें यहाँ पे एक कॉलम मिला जिसमें शो और मूवी आ रहा है, मतलब जिसमें सिर्फ अपना टाइप आ रहा है, और यहाँ पे एक और अप्लाइड स्टेप ऐड हो गया। इसको अब रीनेम करते हैं, right click on this, then you have the option rename. अब जैसे आप रीनेम करोगे एक और स्टेप ऐड हो जाएगा। इसको देते हैं टाइप, देखो रीनेम कॉलम, और इसको भी हम करेंगे रीनेम, तो यहाँ पे आ जाएगा title, and then one more step is added here. ठीक है, यहाँ पे रीनेम मतलब ये इसने एक में ही दिया है, तो अगर आप इसको क्लिक करो तो यहाँ पे आप देखो यहाँ पे बताता भी है इसने करा क्या था, राइट। जो टाइटल वन था उसको चेंज करा था और टाइटल टू को चेंज करके टाइटल डाला था, तो ये इस स्टेप में ये दोनों काम हुए। इसके अलावा अगर इसमें आपको और कोई चेंजेस करने हैं, ठीक है, मान लो आपको रिप्लेस करना है, इसे यहाँ पे एट है, इसको मुझे रिप्लेस करना है न्यूमेरिकल एट से, न्यूमेरिक एट से करना है, तो what I do, right click on this, you have the option replace value. ठीक है, रिप्लेस वैल्यू पे क्लिक करा मैंने। अब value to find, value to find eight मैंने डाला यहाँ पे, replace with numeric value eight, click okay. तो देखो यहाँ पे एट का न्यूमेरिक बन गया, राइट। अब इसको अपन डेटा टाइप भी चेंज कर देते हैं, rather than ABC we will say it as a decimal number. Okay, तो यहाँ पे आप देखो रिप्लेस वैल्यू करा, फिर हमने चेंज टाइप मतलब डेटा टाइप चेंज कर दिया, तो ये सारे स्टेप्स अप्लाई हुए हैं यहाँ पे। ठीक है, इसी तरह से आपको अगर कॉलम्स डिलीट मारना है, you have the option remove columns, जो भी रोज रखनी है, फिल्टर करना है, जो भी आपको करना है वो आप यहाँ पे कर सकते हो। आपके अपेंड क्वेरीज होता है, मर्ज क्वेरीज होता है, जैसे आपका जो यूनियन होता था that is append queries here, but वो हमारे में डेटा नहीं है ऐसा कुछ, तो अभी हम नहीं करेंगे इसको। अब आते हैं दूसरे वाली टेबल में, क्रेडिट्स, इसमें क्या हो रहा है, इसमें भी आपका प्रमोटेड हेडर्स, ठीक है, क्योंकि पहला वाला अगर आप देखो सोर्स पे आओ तो आपका ऐसा था पर्सन आईडी, आईडी ये सब था, तो इसने पहले अपने आप ही हेडर्स प्रमोट कर दिए जो हमारे सेकंड रो में थे। चेंज टाइप इसने डेटा टाइप असाइन कर दिया, बस यही हुआ है यहाँ पे। अब once it is done you have the option to close and apply और अप्लाई। क्लोज करोगे तो सेव नहीं होगा, तो let's do close and apply. अगर हमें बाद में जरूरत पड़ी हम इसको दोबारा ओपन कर लेंगे, तो हमने इसको क्लोज एंड अप्लाई कर दिया। अब जो भी चेंजेस है वो हमको यहाँ पे Power BI डेस्कटॉप में विजिबल हो जाएंगे। अब यहाँ पे देखो मॉडल व्यू में आते हैं, यहाँ पे रिलेशनशिप नहीं बनी हुई, मतलब कि इन दोनों, इन दोनों टेबल में क्या रिलेशनशिप है। अब यहाँ पे हमको पता है जो आईडी है वो आईडी दोनों में सेम है, राइट। तो इसके अंदर जो टाइटल में आईडी है ये यूनिक है, तो हम इसको प्राइमरी की बोल सकते हैं, और ये हमारा फॉरेन की है बिकॉज ये इसमें रेफर हो रहा है। अब जिस भी, जिन भी कॉलम्स में आपको रिलेशनशिप बनाना होता है उसको एक के दूसरे के ऊपर ड्रैग कर दो, ठीक है, अब ये पूछता है भाई कौन से आईडी, कौन से कॉलम पे आपको रिलेशनशिप बनाना है। टाइटल कॉलम का मुझे आईडी लेना है, क्रेडिट कॉलम का भी मुझे आईडी लेना है, and then I have the option cardinality, जैसे one to one, many to one, whatever. तो ये जो सेलेक्ट करता है आप उसको रहने दो, नॉर्मली सही सेलेक्ट करता है, क्लिक ऑन सेव। अब यहाँ पे आप देखो वन मतलब प्राइमरी की टू फॉरेन की, तो वन को आप पढ़ सकते हो प्राइमरी की, स्टार को आप पढ़ सकते हो फॉरेन की। ये आपका हो गया डन। अब हम आते हैं वापस से टेबल व्यू में। अब यहाँ पे आपको कोई भी कॉलम बनाना है, मान लो कोई कॉलम नहीं बना हुआ तो आप यहाँ पे बना सकते हो। जैसे आप यहाँ पे न्यू कॉलम पे आओ और जो भी कॉलम आपको बनाना है, ठीक है, मान लो आपको ये जो स्कोर है उसमें प्लस वन डालना है, ठीक है, just, just for the, just to show you, T M D B score plus one, column का नाम हमने दे दिया टेस्ट, डिलीट मार देंगे इसको, कोई नहीं। तो जो हमने टेस्ट कॉलम दिया उसमें क्या हो रहा है, सेवन पॉइंट फाइव था, ये एट पॉइंट फाइव हो गया, ठीक है। तो ये रो लेवल अगर आपको करना है तो यहाँ पे आप एज अ न्यू कॉलम बना सकते हो। अब मेरे को ये नहीं चाहिए था तो मैं राइट क्लिक करूंगा, इसको डिलीट कर दूंगा, ठीक है। तो हमें अगर कुछ जरूरत हुई तो हम वापस से इन व्यू में स्विच कर लेते हैं, राइट। अगर हमको चाहिए कुछ टेबल व्यू में न्यू कॉलम बनाना तो हम यहाँ पे स्विच कर लेंगे, नहीं तो हम सीधे रिपोर्ट व्यू में काम कर लेंगे। तो सबसे पहले हमको, सबसे पहले हमको इसका कैनवास, कैनवास का बैकग्राउंड डालना है। देखो ये पूरा ब्लैक है, तो सबसे पहले हम कैनवास का बैकग्राउंड डालेंगे। वो कहाँ से डालेंगे, जितने भी हमारे फॉर्मेट होता है वो ये जो आइकन है इससे हमारा सब फॉर्मेट होता है। इस पे क्लिक करो आप, कैनवास बैकग्राउंड, कैनवास बैकग्राउंड का कलर हो गया मेरा ब्लैक, इसको क्लिक करो। एंड अभी आपको दिख नहीं रहा ब्लैक बिकॉज ट्रांसपेरेंसी हंड्रेड परसेंट है, इसको जीरो परसेंट कर लेते हैं। ये अब आपका ब्लैक आ गया, ठीक है। दूसरा आपको अब हमें charts बनाने हैं। charts हमको करना क्या है, हमको मूवीज और शोज के, शोज का स्टैट्स निकालना है फ्रॉम ट्वेंटी ट्वेंटी। फ्रॉम ट्वेंटी ट्वेंटी देखो, अगर आप देखो परफॉर्मेंस ओवरव्यू स्टार्टिंग ट्वेंटी ट्वेंटी, तो जो ट्वेंटी ट्वेंटी से जितनी मूवीज रिलीज हुई हैं उनमें मूवीज ज्यादा हैं, शोज ज्यादा हैं, किन किन पॉपुलर एक्टर्स ने काम करा है, कौन से पॉपुलर डायरेक्टर्स हैं और हर साल कितने शोज रिलीज हुए, शोज या movies. Then we have the filter as well. जब आप इस पे शो पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे शो की इन्फॉर्मेशन आ जाएगी सिर्फ, जब आप मूवीज पे करोगे तो मूवीज की आ जाएगी। अगर आप एक बार और क्लिक करते हो तो ये शोज और मूवीज दोनों की इन्फॉर्मेशन दे देगा। यहाँ पे लेजेंड है कि रेड वाला आपको मूवीज बता रहा है, ये आपका थोड़ा सा ऑरेंज सा जो कलर है वो शोज बता रहा है। तो अब हम एक वन बाय वन हम सारे ग्राफ्स बनाते हैं। तो सबसे पहले बनाते हैं डोनट चार्ट। तो डोनट चार्ट हमारा होता है पार्ट टू होल एनालिसिस के लिए। विजुअलाइजेशन वाला पेन ओपन करते हैं। अब यहाँ पे डोनट चार्ट पे क्लिक करो, अब यहाँ पे ये ड्रैग हो जाता है जिस भी पोजीशन पे आपको देना है। तो ये होता है हंड्रेड परसेंट। ओके, हंड्रेड परसेंट में उसको किस बेसिस पे डिवाइड करना है। नॉर्मली हम डोनट चार्ट या पाई चार्ट यूज में लेते हैं जब हम परसेंटेज शो कर रहे होते हैं, ठीक है। जैसे मान लो अपना कोई डेटाबेस है, उसमें मेल और फीमेल का परसेंटेज वाइज क्या सेग्रीगेशन है।
राइट। इसी तरह हम यहाँ पे लेंगे मूवीज शोज और मूवीज और शोज का क्या सेग्रीगेशन है। तो इसके लिए हम आईडी लेते हैं बिकॉज आईडी यूनिक है, तो आईडी को हम डालते हैं वैल्यूज में। तो कितने इसको होवर करते हैं, 5849, तो टोटल, टोटल हमारे आईडीज हैं और टोटल हमारी मूवीज या शो है 5849। अब इसको डिवाइड कैसे शो, मूवीज और शो पे डिवाइड हो रहा है, इसके लिए मैं लेजेंड यूज में लूंगा। जो मेरी लेजेंड फील्ड है इस पे मैं डालूंगा टाइप, ठीक है। अब एक और रिक्वायरमेंट थी जिसमें मेरे को था रिलीज ईयर 2000 के बाद है, जितना भी मुझे यहाँ पे शो करना है वो रिलीज ईयर 2000 के बाद का है। तो इसके लिए मैं फिल्टर डालूंगा, फिल्टर मैं अपने पेज पे डाल दूंगा, फिल्टर ऑन दिस पेज, मतलब इसमें जितने भी मेरे व्यूज होंगे उन सब पे फिल्टर अप्लाई हो जाएगा। तो मैं डालूंगा फिल्टर के लिए ऐड डेटा फील्ड्स हियर, तो रिलीज ईयर है, इसको मैंने यहाँ पे डाला। इस पे एडवांस फिल्टरिंग के अंदर ठीक है, दैट्स फाइन। अब इसमें मुझे डालना है इज ग्रेटर देन और इक्वल्स टू 2000। अप्लाई फिल्टर करा तो अब थोड़ी वैल्यूज कम हो जाएगी यहाँ से। तो पहले 3.74 था, अब ये 3.57 हो गया। अब थोड़ी फॉर्मेटिंग करते हैं इसकी। फॉर्मेटिंग हमेशा सेम रहती है, सेम मतलब सेम ऑप्शंस रहते हैं। आप कोई भी चार्ट टाइप पे जाओ तो यहाँ पे आपको फॉर्मेट योर विजुअल है, इस पर क्लिक करो। तो सबसे पहले हमको इसमें टाइटल को चेंज करते हैं मूवीज वर्सेस शोज। तो जनरल पे हो गया। यहाँ पे इफेक्ट के अंदर आपको होता है बैकग्राउंड, ये जो बैकग्राउंड मेरे को ब्लैक करना है तो मैं इसको ब्लैक कर देता हूँ यहाँ से, ठीक है। अब मेरे को ये जो टाइटल है इसको व्हाइट करना है और इसका टाइटल चेंज करना है, तो टाइटल देता हूँ मैं यहाँ पे मूवीज वर्सेस शोज, और इसको मैं चेंज करता हूँ, फॉन्ट बड़ा कर देता हूँ 18, और एक कलर भी चेंज करके, बिकॉज ब्लैक दिखेगा नहीं मेरे को, इसको व्हाइट कर देते हैं, ठीक है। इसको अलाइनमेंट भी सेंटर कर देते हैं, हॉरिजॉन्टल अलाइनमेंट, अलाइनमेंट सेंटर, ठीक है। अब ये सही हो गया अपना। मुझे लेजेंड नहीं चाहिए यहाँ पे, अब इसके लिए विजुअल पर लेजेंड को मैंने ऑफ कर दिया। अब ये जो स्लाइसेस हैं, मतलब कौन से कलर, अब स्लाइसेस में आया मूवीज को ब्लू है और शो को डार्क ब्लू है, मुझे चेंज करना है इसको, मूवीज को मुझे रेड करना है। तो इसके लिए मैंने इसका हेक्स कोड सेव करा हुआ था, तो मेरा मूवीज पे मोर कलर पे आऊंगा मैं, और यहाँ पे मैंने हेक्स कोड पेस्ट कर दिया, तो ये रेड का है, इट्स अ रेड, देखो यहाँ पे 23600। इस तरह शो के लिए मुझे थोड़ा सा लाइट कलर चाहिए, उसके लिए मैंने कोड कॉपी करा हुआ है, इसको यहाँ पे पेस्ट करेंगे और ये मेरा शो का कलर हो गया। अब ये जो वैल्यूज हैं ये मुझे व्हाइट करनी है और मुझे सिर्फ परसेंटेज शो करनी है, मुझे नंबर शो नहीं करने हैं। तो इसके लिए मैंने डिटेल लेबल पे आया, लेबल कंटेंट्स में मुझे सिर्फ परसेंट चाहिए, परसेंट ऑफ टोटल, ये सही है। वैल्यूज में मुझे कलर मेरे को व्हाइट चाहिए तो मैंने इसको चेंज कर दिया व्हाइट, ठीक है। तो ये मेरा पहला ग्राफ कंप्लीट हो गया। अब बनाते हैं top actors and top directors. इसमें आप देखो हमने फोर वैल्यूज ली है जो टॉप फोर है। अब इसमें क्या हो रहा है, ये स्टैक बार चार्ट है जो पार्ट टू होल एनालिसिस में यूज में आता है। ये यहाँ पे आप देखिए, जैसे जो भी एक्टर है उसने अगर मूवीज में भी काम करा और शो में भी, मूवीज में भी काम करा और टीवी शो में भी करा है, तो हम दोनों दिखा रहे हैं उस बार में, राइट। तो इसको देखते हैं हमें कैसे बनाना है। ओके, तो इसको हम कहीं भी प्लेस कर सकते हैं, इसको भी हम साइड में कर देते हैं, प्लेसमेंट बाद में देखेंगे। तो ये हमारा है यहाँ पे स्टैक बार चार्ट, बिकॉज यहाँ पे हम दो वैल्यू दिखा रहे हैं, मोर देन वन वैल्यू। अब इसके लिए टोटल हमें यहाँ पे आईडीज है, तो आईडी को हम डालेंगे एक्स एक्सिस में एंड देन वाई एक्सिस में डालेंगे हम नेम को, ठीक है। अब इसको डिवाइड करना है टाइप के हिसाब से, बिकॉज अब दोनों टीम, दोनों टेबल्स में हमने रिलेशनशिप बनाई हुई है, मॉडल व्यू में आपको देखने को मिल जाएगा रिलेशनशिप बनाई हुई हमने, इसलिए आप दूसरे टेबल की फील्ड भी यूज में ले सकते हो। तो टाइप को मैंने लेजेंड पे डाल दिया यहाँ पे, ठीक है। अब मेरे को चाहिए इसमें सिर्फ, सिर्फ एक्टर्स की डिटेल, राइट। तो उसके लिए मैं फिल्टर डालूंगा। तो पहले मैंने इसको सेलेक्ट कर लिया, ठीक है, इस चार्ट को मैंने सेलेक्ट कर लिया। अब यहाँ पे ऐड डेटा फील्ड्स हेयर, तो अब इसमें आप डालोगे रोल, बिकॉज रोल जो फील्ड है उसमें आपका है ये एक्टर है डायरेक्टर है। इसको मैंने डाला ऐड डेटा फील्ड हेयर और मेरे को चाहिए एक्टर, ठीक है। ये मेरा एक फिल्टर हो गया। अब मुझे चाहिए टॉप फोर, तो जहां पे आपका नेम है इस पे आप क्लिक करो तो बेसिक फिल्टरिंग होती है, एडवांस होती है और टॉप एन होती है। तो टॉप एन में जाओ और यहाँ पे आप डालो top four on the basis of the total count, और टोटल काउंट हमारा आईडी में, ठीक है, आईडी टोटल काउंट हेयर, ठीक है, अप्लाई फिल्टर। तो हमारी फोर, फोर नेम्स आ गए हमारे, ठीक है। अब देखो हमने जो भी यहाँ पे मेहनत करी थी, जो भी हमने इसको सुंदर बनाया था, अब सेम रिपीट करने की जरूरत नहीं है। यहाँ पे हम टाइम बचा लेंगे, इस पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे फॉर्मेट पेंटर में आ जाएंगे, जैसे आप एक्सेल में करते हो। फॉर्मेट पेंटर पे आपने प्रेस करा, फिर आपने यहाँ पे क्लिक कर दिया, देखो आपका बहुत सारी चीजें अपने आप हो गई। कलर वगैरह हमने कुछ नहीं करा था, सब अपने आप हो गया। अब यहाँ पे थोड़ी बहुत चीजें चेंज करेंगे, जैसे हमको इसका टाइटल चेंज करना है, यहाँ पे इसको व्हाइट करना है, ये ग्रिड लाइंस जो है इसको हटाना है, ठीक है, ये सब यहाँ पे चेंज करते हैं। तो अगेन मैं जाऊंगा फॉर्मेट पे, फॉर्मेट पे जाने के बाद हमें यहाँ पे पहले तो ग्रिड लाइंस जो है उसको ऑफ कर देते हैं, वर्टिकल ऑफ, हॉरिजॉन्टल है नहीं, ठीक है। ये हो गया आपका। अब ये जितनी भी वैल्यूज हैं इसको वाइट कर देते हैं। इसके लिए हम जाएंगे एक्सिस पे, पहले वाई एक्सिस पे जाते हैं, इस कलर को वाइट करते हैं, ठीक है। फिर हमको टाइटल नहीं चाहिए इस पे, जो काउंट कुछ लिखा हुआ था यहाँ पे काउंट ऑफ आईडी है, ये भी नहीं चाहिए हमको, और हमको यहाँ पे एक्सिस भी नहीं चाहिए, ठीक है। एक्सिस भी हटा देते हैं हम ना। तो यहाँ पे मैंने वाई एक्सिस पे आया मैं, और मेरे को सॉरी एक्स एक्सिस पे आया मैं, और यहाँ पे मैंने ऑफ कर दी वैल्यूज और टाइटल भी मैंने ऑफ कर दिया, ठीक है। अब यहाँ पे मुझे लेबल दिखाना है, मेरे को डेटा लेबल दिखाना है। इसके लिए मैं आऊँगा डेटा लेबल पे, ये मेरा डेटा लेबल है, इसको मैंने ऑन कर दिया तो ये मेरा डेटा लेबल आ गया, ठीक है। अब मेरे को टाइटल चेंज करना है, तो टाइटल के लिए मैं जनरल पे आऊँगा। सब कुछ आपको यहीं मिल जाएगा, इस फॉर्मेट के अंदर थोड़ा ढूंढना पड़ेगा कि बहुत सारे ऑप्शन है, आप यहाँ पे सर्च भी कर सकते हो। तो टाइटल पे मेरा है ये टॉप एक्टर्स, ठीक है। तो ये मेरे दो चार्ट बन गए। अब ऐसे ही मेरे को टॉप डायरेक्टर्स बनाना है, तो व्हाट आई डू, मैंने इसको सेलेक्ट करा, control C control V, control V से ये मेरा एक और चार्ट बन गया। अरेंज अपन कर लेंगे आराम से। अब इसको पहले नेम चेंज कर लेते हैं, फिर फिल्टर चेंज करेंगे। जनरल पे आया टाइटल टॉप डायरेक्टर्स, ठीक है। अब इसमें मुझे क्या करना है, अब बस मुझे इसमें फिल्टर चेंज करना है। तो यहाँ पे मैंने रोल इज एक्टर दिया हुआ था, इसको चेंज करके मैंने डायरेक्टर दे दिया, एक्टर हटा दिया। तो ये मेरे दो चार्ट बन गए। तो देखो आपको कितना इजी रहा। पहले चार्ट में आपने फॉर्मेटिंग में मेहनत करी, दूसरे चार्ट में आपको जरूरत ही नहीं पड़ी है, राइट। इसको थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं, इसको भी छोटा कर लेते हैं, ठीक है। इसको कर लेंगे अपन ना, पहले एक बार चार्ट्स कंप्लीट कर लेते हैं अपने। अब अपना जो फोर्थ चार्ट है वो हमें बनाना है ईयरली प्रोग्रेशन, ठीक है। 2000 से 2020 तक कितनी मूवीज और शोज पर ईयर रिलीज हुए, ठीक है। तो यहाँ पे हमको ईयर देना है एक एक्सिस पे, तो ये क्या है, ये एरिया चार्ट है, है ना, ये एरिया चार्ट है। तो चलो एरिया चार्ट बनाते हैं। तो ये हमारा है यहाँ पे एरिया चार्ट, इसको सिलेक्ट करो, यहाँ पे आप डालो एक्स एक्सिस पे ईयर जो आपका रिलीज ईयर है, एंड देन वाई एक्सिस पे आएगा आपका आईडी जो आपका काउंट हो जाएगा, ठीक है। अब इसको हमें डिवाइड करना है तो हम लेजेंड डालेंगे टाइप, ठीक है, अब टाइम बचा लेते हैं। इसका जो फॉर्मेटिंग है किसी का भी, उसको हम फॉर्मेट पेंटर से इस पर कॉपी कर देते हैं। ठीक है, अब थोड़ी बहुत चीज़ें करनी है बस हमको। ये जो ग्रिड लाइन्स है वो नहीं चाहिए और ये जो हमें टाइटल है ये चेंज करना है। तो अगेन फॉर्मेटिंग, ग्रिड लाइंस को ऑफ कर देते हैं वर्टिकल, दैट्स डन। जनरल पे आते हैं, टाइटल इसको चेंज करते हैं ईयरली प्रोग्रेशन। अब इसमें थोड़ा सा आपको टाइम लगेगा इसको अरेंज करने में। तो हमारा टॉप एक्टर्स था यहाँ पे लेफ्ट में, देन हमारा मूवीज एंड शोज था। तो इसमें थोड़ा टाइम लगेगा आपको अरेंज करने में, तो आप कर लेना इसको, मैं जल्दी जल्दी कर देता हूँ थोड़ा। तो हमको अब ये सारे कार्ड्स बनाने हैं, इसको बोलते हैं कार्ड्स। तो आप देखो यहाँ पे हमारा एक है कार्ड, ओके, ये वाला हम यूज लेंगे विजुअल। ठीक है, तो पहले ये बनाते हैं टोटल टाइटल्स। अब टोटल टाइटल्स है हमारा, आईडी को मैं अगर काउंट करूंगा it will be total titles. इसको मैंने यहाँ पे डाला एंड देन काउंट। ठीक है, और ये हमें काउंट ऑफ आईडी हमें यहाँ पे नहीं चाहिए, हमें टाइटल चाहिए। तो इसके लिए अगेन फिर मैं विजुअल पे आऊंगा, फॉर्मेट पे, एंड देन कैटेगरी लेबल नहीं चाहिए, ऑफ कर दिया। जनरल पे आया, टाइटल चाहिए और टाइटल मेरा है टोटल टाइटल्स। इसके फॉन्ट को चेंज करा, इसको 18 कर देते हैं एंड देन जो मेरा ये वाला फॉन्ट था इसको भी एक बार देख लेते हैं, 45, I think it should be fine. एक बार जो हमारा फॉर्मेट पेंटर से इसको भी चेंज कर देते हैं। ओके, तो अब हमें वापस से इसका कलर चेंज करना होगा। Call out values, it should be white. Okay, title has been disappeared, that should be fine. Okay, colour हमारा रेड में है, टोटल टाइटल्स हमारा। तो इसको जो हमारे कॉल आउट वैल्यूज थी उसको हम चेंज करते हैं कलर रेड, और ये, ये हमारा व्हाइट में है ये। Okay, that should be fine. अब हमको ऐसे चार चाहिए, हमको टोटल टाइटल्स चाहिए एंड उसके बाद हमको चाहिए यहाँ पे total run time, average IMDb, average TMDB, IMDb और टीएमडीबी। ओके, तो इसको हम कॉपी कर लेते हैं चार बार, मतलब तीन बार।
ओके, तो यहाँ पे हमारा है एवरेज टीएमडीबी। तो इसके लिए हमने जो हमारा टीएमडीबी स्कोर है इसको हमने यहाँ पे डाला, एंड देन काउंट नहीं चाहिए मेरे को, मेरे को चाहिए एवरेज, तो मैंने यहाँ पे इसको क्लिक करा एंड मैंने इसको एवरेज कर लिया, ठीक है। ये मेरा है एवरेज टीएमडीबी, तो मैंने इसका टाइटल चेंज करा। इसी तरह से मैंने यहाँ पे आईएमडीबी स्कोर डाल दिया, अगेन इट इज एवरेज। यहाँ पे टोटल रन टाइम डाला। अब रन टाइम जो है, रन टाइम जो हमारा है यहाँ पे, ये हमारा है मिनट्स में और मेरे को चाहिए आवर्स में। तो क्या करूंगा मैं यहाँ पे, एक मैं नया मेजर बनाऊंगा। मेजर क्या होता है, नॉर्मल जो एग्रीगेटेड वैल्यूज होती हैं, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे मेजर बनाया, इसमें डालते हैं टोटल रन टाइम और इसका फॉर्मूला होगा जो भी हमारा यहाँ पे रन टाइम है, ठीक है, इसको मैं डिवाइड बाय 60 से करूंगा तो ये मेरे को आवर्स दे देगा, राइट। अब ये जो टोटल रन टाइम है इसको मैं इस वाले फील्ड पे यूज ले लूंगा, 7.15, दैट शुड बी फाइन। इसको बस टाइटल चेंज करना है, बाकी सब डन है। Total run time in hours, ठीक है। तो अब हमने ये चार बना लिया। अब हमको ये लोगो चाहिए, ये टेक्स्ट चाहिए और ये भी टेक्स्ट चाहिए, ठीक है। उसके अलावा हमें एक फिल्टर चाहिए और यहाँ पे लेजेंड है हमारे। उसके अलावा हमारा मोर और लेस डन है, ठीक है। इसको हम थोड़ा इधर भी कर लेते हैं, लेफ्ट में कर लेते हैं, स्पेस यूटिलाइज हो जाएगा। तो यहाँ पे हमें एक इमेज डालनी है जिसमें हम नेटफ्लिक्स का लोगो डाल रहे हैं। तो इंसर्ट पे आते हैं, इंसर्ट इमेज। अब जहाँ भी आपका लोगो सेव है उसको आप ले लीजिए। इसकी थोड़ी प्रॉपर्टीज चेंज करते हैं, स्टाइल में स्केलिंग, फिट, ओके फिल, इसमें फिल कर देना स्केलिंग के अंदर, all rest should be fine. इसको ऊपर कर देते हैं थोड़ा, टोटल टाइटल्स ऊपर हो रहा है, इसको नीचे करना पड़ेगा, तो इस सारा एक बार सेलेक्ट करते हैं, इसको सबको नीचे कर देते हैं क्योंकि आपको थोड़ा सा हिट एंड ट्रायल करना पड़ेगा। ओके, नाउ आपके पास एक और टेक्स्ट आपको यहाँ पे डालना है और एक और यहाँ पे डालना है, तो पहले उसको कॉपी कर लेते हैं। अगेन फॉर्मेट पेंटर।
ओके, तो इसको आप थोड़ा सा सुंदर बना लेना अपनी तरफ से, ठीक है। अब इसमें हमारा बस बचा है यहाँ पे जो स्लाइसर देना है, ठीक है, जिससे आपको मूवीज और शो सेलेक्ट कर लें एंड देन यहाँ पे एक लेजेंड देना है, ठीक है। तो पहले अपन स्लाइसर देते हैं। स्लाइसर आपका ऑप्शन है ये वाला, ये जो आपको दिख रहा है फिल्टर वाला, ये स्लाइसर है। अब इसमें हम डालते हैं टाइप। अब इसमें आप जाएंगे यहाँ पे format your visual, slicer setting, और इसमें आप वर्टिकल इसकी जगह आप करें टाइल। इसको अगर आप ऐसे कर देंगे, छोटा कर देंगे, तो ये अपने आप हॉरिजॉन्टल हो जाएगा। इसको मूव कर देते हैं यहाँ पे। अब इसमें स्लाइसर का जो हेडर है उसको ऑफ कर देते हैं, तो ये आपका जो टाइप है ये गायब हो जाएगा यहाँ से, ठीक है। और इसको हेडर दे देते हैं। हेडर क्या देना है इसको, select the filter, select what was that, select to filter the report, ठीक है। ये हमारा हेडर है। तो टाइटल पे आते हैं, ऑन करो इसको, इसको बढ़ा देते हैं थोड़ा, ओके। अब यहाँ पे हमें क्या करना है, इसको वाइट कर देते हैं जो आपका हेडर है, और जो बैकग्राउंड कलर है उसको ब्लैक कर देते हैं। इसमें बॉर्डर दे देते हैं वाइट कलर के, राउंडेड कॉर्नर दे देते हैं थोड़े, ओके। एंड देन ये जो मूवीज एंड शो है इसका टेक्स्ट थोड़ा सा चेंज, टेक्स्ट का फॉन्ट थोड़ा चेंज कर देते हैं। Okay, so now it should be fine. Now आप मूवी को क्लिक करोगे तो यहाँ पे मूवी की डिटेल्स आ जाएगी सारे, शो को करोगे तो शो की डिटेल आ जाएगी। बस अब इसमें एक ही काम बचा हुआ है, यहाँ पे जो हमने लेजेंड दिए थे, ठीक है, यहाँ पे जो हमने लेजेंड दिए थे वो कैसे दिए हमने, मैंने इंसर्ट करा यहाँ पे शेप्स है, शेप्स पे क्लिक करा एंड देन ओवल वाली शेप को मैंने सेलेक्ट कर लिया। इसको छोटा करा, काफी छोटा करा इसको। अब इसके साइड में हमें देना मूवीज, तो उसके लिए मैंने टेक्स्ट बॉक्स यूज में लिया था। इसमें मूवीज देंगे और इसका बैकग्राउंड चेंज कर दें ब्लैक, फॉन्ट वाइट, सेम जो अभी तक करते आ रहे हैं अपन। अब ये दोनों कॉपी करके कंट्रोल सी कंट्रोल वी।
इसको स्टाइल में अपन ने दिया रेड कलर स्टाइल में जाके, और इसको शो को हमने दिया ये ऑरेंज सा कलर जो है हमारा। तो दोस्तों ये हमारा बन गया पूरा Netflix Dashboard जो हमने इनिशियली देखा था। तो यहाँ पे हमने बहुत कुछ सीखने को मिला, हमने देखा Power BI क्या होता है, पावर क्वेरी एडिटर में एडिटिंग कैसे करते हैं, देन हमने बहुत सारे यहाँ पे चार्ट टाइप्स देखे। ये आपका हो गया stack bar chart, then you have the donut chart, slicer देखे हमने, हमने filters देखे, हमने देखा टेक्स्ट बॉक्स कैसे यूज में लेते हैं, लोगो कैसे लगाते हैं, कार्ड्स कैसे यूज में लेते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो के लिए बस इतना ही, और आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को शेयर करिए, जिससे हम ऐसे वीडियो आपके लिए लाते रहें। Thank you and bye bye.